आपके धन के डीमेट अकाउंट में आपने कुछ स्टॉक्स को बाई कर रखा है डिलीवरी में। इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे आप किस प्रकार से TradingView पर Webhook को सेटअप करेंगे। लेकिन Webhook को सेटअप करने के बाद में आप किस प्रकार से आपके पोर्टफोलियो में डिलीवरी में रखे शेयर्स को आप बेच पाएंगे, अगर आपको कोई एरर आता है तो किस प्रकार से आप उसको फिक्स करेंगे। इसके अलावा अगर आप और अधिक सीखना चाहते हैं Dhan app, Dhan options trader app, Dhan options trader web, इसके अलावा tv.dhan.co portal and TradingView, so इन सभी प्लेलिस्ट के लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अब सबसे पहला स्टेप आपको फॉलो करना है, धन की वेबसाइट पे आपको आना होगा। मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा। जैसे आप धन की वेबसाइट पे आएंगे, फर्स्ट लुक कुछ ऐसा आपको देखने के लिए मिल जाता है। ऊपर आपको काफी सारे ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे। आपको लास्ट में लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा, आप लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपका नया टैब ओपन हो जाएगा जिसका फर्स्ट लुक कुछ ऐसा आपको दिखाई देगा। नीचे लिखा होगा लॉगिन टू, लॉगिन टू में Dhan Web सेलेक्ट होगा, आपको Dhan Web सेलेक्ट रहने देना है। फिलहाल आपके पास दो ऑप्शन है धन की डीमेट अकाउंट को Dhan Web पर लॉगिन करने की। पहला ऑप्शन है आप इस क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं Dhan App के माध्यम से। दूसरा स्टेप आपको नीचे मिलेगा जहां पे लिखा होगा हाइड क्यूआर एंड आपको यहाँ पे क्यूआर कोड का सिंबल दिखाई दे रहा है, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। उसके बाद में आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर प्रोवाइड करवाने हैं जो भी धन की डीमेट अकाउंट के हैं। उसके बाद में आप प्रोसीड करेंगे। उसके बाद में धन की डीमेट अकाउंट का आपको पासवर्ड प्रोवाइड करवाना है। उसके बाद में आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में जो भी आपका रजिस्टर्ड ईमेल आईडी होगा एंड मोबाइल नंबर होगा धन के साथ में, उस पर आपको ओटीपी भेजा जाएगा। जो भी ओटीपी आपको मिलता है वो ओटीपी आप यहाँ प्रोवाइड करवाएंगे एंड प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपका अकाउंट लॉगिन हो जाएगा एंड फर्स्ट लुक कुछ ऐसा आपको दिखाई देगा। आपको ऊपर यहाँ पे काफी सारे ऑप्शंस दिखाई देते हैं। आपको यहाँ पर आपके फोटो का लोगो दिखाई देगा, लास्ट में आप इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद में आपको फर्स्ट में ऑप्शन मिलेगा माई प्रोफाइल ऑन धन, आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद में कुछ इस प्रकार का टैब निकल के आएगा। आपको लेफ्ट साइड मैनेज अकाउंट का ऑप्शन मिलता है। इसके अंदर आपको ऑप्शन मिलेगा माई TradingView Webhook का, जस्ट आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद में कुछ इस प्रकार का पेज आपको दिखाई देगा। फिलहाल आप इस पेज को ऐसे के ऐसे ओपन रहने दें, आप एक नया टैब ओपन कर लें एंड नए टैब में आपको TradingView ओपन कर लेना है एंड अपने अकाउंट को लॉगिन कर लेना है। जैसे ही आप TradingView पर अपने अकाउंट को लॉगिन कर लेंगे, फर्स्ट लुक कुछ ऐसा आपको देखने के लिए मिल जाता है। आपको यहाँ पर राइट साइड में अगर आपने वॉच लिस्ट बना रखी होगी और वॉच लिस्ट में जितने भी स्टॉक्स ऐड कर रखे होंगे वो सभी स्टॉक्स आपको यहाँ देखने के लिए मिल जाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ HDFC life insurance वाले स्टॉक पर। उसके बाद में कुछ इस प्रकार का पेज आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आपको चार्ट देखने का ऑप्शन मिलेगा, जस्ट आप इस पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार का फर्स्ट लुक आपको दिखाई देगा। उसके बाद में आपको थर्ड स्टेप फॉलो करना है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके डीमेट अकाउंट में जो भी स्टॉक है और आप उस स्टॉक को बेचना चाहते हैं वो स्टॉक TradingView पर आपको दिखना चाहिए होम स्क्रीन पर, यानी कि आप बोल सकते हैं कि उसका चार्ट आपको दिखना चाहिए। तो मेरे पोर्टफोलियो में कौन सा स्टॉक है यहाँ पर टाटा पावर का, लेकिन चार्ट में कौन सा दिख रहा है H D F C HDFC life का। सो फॉर एग्जाम्पल कि आपने वॉच लिस्ट में उस स्टॉक को ऐड नहीं कर रखा है जो कि आपके डीमेट अकाउंट में है, लेकिन आप बेचना चाहते हैं, बेसिक सी बात है। सो आपको उस स्टॉक को सर्च करना होगा। सो आप अपने कीबोर्ड में एफ टाइप करेंगे। एफ टाइप करने के बाद में आपको सर्च रिजल्ट पर भेज दिया जाएगा। आपको यहाँ पर स्टॉक्स वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है सबसे पहले एंड यहाँ पर आप लिखेंगे टाटा। आप पूरा लिखें या कुछ शॉर्ट में भी लिखेंगे ना तो आपके सामने सर्च रिजल्ट आना स्टार्ट हो जाएंगे। सो मेरे सामने यहाँ पर सर्च रिजल्ट आ चुके हैं। आप यहाँ पर टाटा पावर को एनएसई या बीएसई किसी में भी ऐड कर सकते हैं, वो आपके ऊपर निर्भर करता है। सो मैं यहाँ टाटा पावर को एनएसई में ऐड कर लेता हूँ। एनएसई का मतलब होता है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, बीएसई का मतलब होता है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। उसके बाद में ऊपर आपको काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे। आपको यहाँ पर अलर्ट का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपको नोटिफिकेशंस वाला ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको Webhook यूआरएल का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसको टिक कर लेना है। इसको टिक करने के बाद में वापस से आप धन की प्रोफाइल पर आ जाएंगे जहां पे हम पहले थे। सबसे पहले आपको यहाँ पर बताना है कि भाई आप जो ये Webhook यूआरएल जनरेट कर रहे हो ना TradingView के लिए, इसकी एक्सपायरी क्या होनी चाहिए इस यूआरएल की। तो आप अपने अनुसार एक्सपायरी सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में लिखा हुआ मिलेगा your webhook URL for TradingView. हो सकता है कि आपका यहाँ पे यूआरएल हो ही नहीं, सो आपको यहाँ पर जनरेट न्यू पे क्लिक करना है। और अगर आपका पहले से है ना तब भी आप जनरेट न्यू पे क्लिक कर ले, इसके कोई पैसे नहीं लगते हैं। जनरेट करने के बाद आप इसको कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद में TradingView पर आएंगे एंड आपको जो Webhook यूआरएल है सिंपली वो यहाँ पर लेफ्ट क्लिक करेंगे माउस में एंड पेस्ट कर देंगे। उसके बाद में आप सेटिंग्स में आएंगे। सेटिंग्स में आने के बाद में जो मैसेज टाइप आपको मिलता है ना, इसको तो आप डिलीट कर देंगे। उसके बाद में वापस से आ जाएंगे आप धन पोर्टल पर एंड सबसे पहले आपको यहाँ पर जो ट्रांजेक्शन टाइप है उसको बदलना है, आपको सेल करना है, क्योंकि आप अपने डीमेट अकाउंट में रखे हुए शेयर्स को बेच रहे हैं, इसलिए सेल सेलेक्ट करेंगे। प्रोडक्ट टाइप में हम डिलीवरी को सेलेक्ट करेंगे क्योंकि हमने स्टॉक्स को सीएनसी में बाई कर रखा है। ऑर्डर टाइप में आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, मार्केट एंड लिमिट। मैं दोनों आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। सबसे पहले मार्केट को समझते हैं। मार्केट ऑप्शन आपको तब सेलेक्ट करना होता है या फिर आप उस कंडीशन में करते हैं, आपको फर्क नहीं पड़ता कि यार दस बीस पैसे से क्या फर्क पड़ेगा, मैं बेच देता हूँ। सो मार्केट प्राइस आप अगर सेलेक्ट रखते हैं और जब भी आप अपने ऑर्डर को एग्जीक्यूट करेंगे या प्लेस करेंगे तो जो भी लाइव रेट चल रहा होगा ना उसी पे आपका जो ऑर्डर है वो सेल हो जाएगा, बेसिक सी बात है। उसके बाद में आपको क्वांटिटी बतानी है कि आप कितनी मात्रा बेचना चाहते हैं आपके टोटल जो स्टॉक्स है उसमें से। जैसे मेरे पास कितनी है, दो क्वांटिटी। फॉर एग्जाम्पल मैं एक क्वांटिटी मार्केट रेट पे बेचना चाहता हूँ, सो मैंने एक क्वांटिटी डाल दी है। उसके बाद मैं जनरेट जैसन पे क्लिक करूंगा, मेरी फाइल जनरेट हो जाएगी। इसको जस्ट यहाँ पे क्लिक करके कॉपी कर लूंगा। वापस से TradingView पर आऊंगा एंड मैसेज बॉक्स में इसको मैं डाल दूंगा, क्रिएट पे क्लिक करूंगा। उसके बाद में आपको एक ट्रांजेक्शन पॉपअप आ जाएगा यहाँ पर। जैसे कि मैंने सेल किया तो एस लिखा हुआ है, ऑर्डर टाइप मेरा मार्केट है, क्वांटिटी मेरी एक है, आपको ओके पे क्लिक करना है। वापस से आप धन के पोर्टल पे आएंगे एंड यहाँ पर आपको पोर्टफोलियो में पहले मेरा दो स्टॉक आपको देखने के लिए मिल रहे थे टाटा पावर में, अभी फिलहाल एक है। पोजीशंस में पहले कुछ भी नहीं था। पोजीशंस पे अगर मैं क्लिक करूंगा तो मेरी एक क्वांटिटी यहाँ पे डिलीवरी में सेल हो चुकी है, वो मुझे पोजीशंस में दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे ना हो सकता है कि आपका सेल ना हो, उसका एक रीजन हो सकता है या फिर हो जाए। मैंने अपने अकाउंट में DDPI को सेटअप कर रखा है। अब आप कहेंगे कि ये DDPI क्या होता है, कैसे काम करता है। मैंने पहले ही वीडियो बना रखा है, आपको Dhan App एंड Dhan Web के प्लेलिस्ट में वो वीडियो मिल जाएगा कि आप किस प्रकार से DDPI को सेटअप कर सकते हैं। इसके अलावा ज्यादातर यूजर्स कंफ्यूज हो जाते हैं, मैंने प्रीवियस वीडियो में भी देखा है, जब भी आप स्टॉक को सेल करते हैं तो वो पोजीशंस में आपको दिखाई देता है, लेकिन ज्यादातर यूजर्स कंफ्यूज तब होते हैं जब आपको यहाँ पर PNL दिखाता है। PNL का मतलब होता है प्रॉफिट एंड लॉस। सो आपका ना तो ये प्रॉफिट है ना लॉस है, आप अपना प्रॉफिट एंड लॉस पहले ही बुक कर चुके हैं। अब समझते हैं लिमिट ऑर्डर में आप कैसे बेचेंगे। सो ऑर्डर टाइप में सिर्फ आपको लिमिट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। लिमिट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करने के बाद में प्राइस में आपको वो रेट बताना है आपके पास जो भी स्टॉक है और आप उस स्टॉक को किस प्राइस पर बेचना चाहते हैं वो बताइए। जैसे LTP यानी कि लेटेस्ट टाइम पे लगभग चल रहा है दो सौ बाईस रुपए नब्बे पैसे। मान लीजिए कि मैं जो बेचना चाहता हूँ वो बेचना चाहता हूँ दो सौ तेईस रुपए एंड दस पैसे पे बेचना चाहता हूँ फॉर एग्जाम्पल। सो मैं यहाँ पर जनरेट जैसन पे क्लिक करूंगा, मेरी जो फाइल होगी वो जनरेट हो जाएगी। मैं अपनी फाइल को कॉपी कर लूंगा। कॉपी करने के बाद मैं TradingView पर आ जाऊंगा। TradingView पर आने के बाद मैं वापस से अलर्ट पे क्लिक करूंगा। सेटिंग्स में मुझे यहाँ पर मैसेज में जो भी लिखा हुआ मिल रहा है उसको मैं हटा दूंगा एंड यहाँ पर अपना जो फाइल है वो पेस्ट कर दूंगा। कंट्रोल we करेंगे, लेफ्ट क्लिक करके पेस्ट कर देंगे। क्रिएट पे मैं क्लिक करूंगा एंड मुझे एक अलर्ट भी मिल जाएगा। ओके पे क्लिक करने के बाद में मैं धन पोर्टल पर वापस से आ जाऊंगा एंड आप ऑर्डर्स में देखेंगे कि एक लिखा हुआ आ चुका है, पहले कुछ भी नहीं था। मैं ऑर्डर्स पे क्लिक करूंगा तो जिस भी रेट पे मैंने अपनी रिक्वेस्ट की थी ना वो प्राइस मुझे दिखाई देगा, कितनी क्वांटिटी मैंने की थी वो मुझे दिखाई देगा। LTP का मतलब होता है लेटेस्ट टाइम पे क्या प्राइस चल रहा है। फॉर एग्जाम्पल कि आप अपने ऑर्डर में कुछ भी परिवर्तन करना चाहते हैं, जैसे प्राइस हो गया, क्वांटिटी हो गया, तो आप यहाँ पेंसिल के बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में आप क्वांटिटी को कम या ज्यादा कर सकते हैं, प्राइस को कम और ज्यादा कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं प्राइस को थोड़ा बढ़ा देता हूँ, दो सौ तेईस रुपए बीस पैसे कर देता हूँ, सेल पे क्लिक करूंगा तो सेम ऑर्डर मेरा अपडेट हो जाएगा। और अगर आप चाहें तो कैंसिल भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको लास्ट में एक डिब्बे का ऑप्शन मिलेगा जहाँ पे लिखा भी आ जाएगा कैंसिल ऑर्डर, आप यहाँ क्लिक करेंगे। फिर आपसे पूछा जाएगा कि आप श्योर होना कि इस ऑर्डर को कैंसिल करना चाहते हैं, तो जस्ट आप यहाँ पर सही की टिक मार्क पे क्लिक करेंगे, आपका जो ऑर्डर होगा वो कैंसिल हो जाएगा।